नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका मैलानी जंक्शन से बहुत बहुत स्वागत है। ये मैलानी जंक्शन का आउटर है, जिधर पे ए ई एन का केबिन है, उसके आगे डाउन साइड में सेहरा मऊ की दिशा में, यानी कि जो ओ एच ई के मास्ट हैं ये आगे की तरफ डाले जा रहे हैं, जो कि शंटिंग के साथ साथ जब यहाँ से आगे पैकेज तीन में रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य होगा पूरनपुर की दिशा में, तो ये जो मास्ट अभी आप देख रहे हैं डाले जा रहे हैं, इन पर ही जो फिटिंग आएगी, यहाँ से वायरिंग फिर आगे जब जाएगी पैकेज तीन के अंदर इज्जत नगर मंडल के अंदर जब कार्य होगा तो वो यहीं से आगे फिर कंटिन्यू करेंगे रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों को। ये दोपहर में आज साढ़े तीन बजे के आसपास का वीडियो है, काफ़ी साफ़ मौसम था उस टाइम पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओ एच ई मास्ट जो है देखिए फाउंडेशन के अंदर डाल दिए गए हैं। टिल्ट है अभी ये 90 डिग्री पर सेट नहीं हुए हैं, इरेक्ट किए जाएँगे। क्रेन की सहायता से यहाँ पर आउटर तक, मुझे लगता है जहाँ तक लखनऊ मंडल की सीमा है पैकेज टू के अंतर्गत, वहाँ तक ये सेहरामऊ की दिशा में ओ एच ई मास्ट को डाल दिया जाएगा, जिसके बाद वहाँ से आगे फिर सेहरामऊ होते हुए पूरनपुर की तरफ जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम के पी टी एल करेगी पैकेज तीन में, फिर इज्जत नगर मंडल में आगे वो कार्य शुरू होगा। यहाँ पर लखनऊ मंडल मैलानी जंक्शन तक जहाँ तक लगता है उसकी सीमा, वहाँ तक मुझे लगता है ये ओ एच ई मास्ट डाल करके पैकेज टू में काम ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेन की सहायता से किस प्रकार से ओ एच ई मास्ट वैगन के ऊपर रखे हुए हैं, इनको फाउंडेशन में डाला जा रहा है और के पी टी एल के जो एम्प्लॉयज़ हैं, वर्कर्स हैं, उसको गाइड कर रहे हैं यहाँ पर किस प्रकार से। आज काफ़ी तेज़ बारिश और आंधी सी रही, तो उसमें जो फरधान स्टेशन है वहाँ पर एक पेड़ टूट करके ओ एच ई मास्ट पर गिर गया है, तो वहाँ पर रेल संचालन अवरुद्ध हो गया है। और आज जो लखनऊ जंक्शन से चलकर मैलानी तक जाती है स्पेशल गाड़ी, दिन वाली दोपहर वाली, वो लखीमपुर पे काफ़ी देर से खड़ी हुई है। तो ये सूचना अभी हमारे पास आई है क्योंकि ट्रेन में निरंकार शर्मा जी ट्रैवल कर रहे हैं, उनका मैसेज आया था कि लखीमपुर में बहुत देर से ट्रेन खड़ी हुई है, तो वहाँ पर लोगों को पता नहीं कि आगे फरधान में आज ओ एच ई के ऊपर एक पेड़ गिर गया है वहाँ पर, और जब वो क्लियर हो जाएगा ट्रैक वहाँ पर साफ़ कर दिया जाएगा तभी रेलगाड़ियों का संचालन आगे होगा, तो लेट हो जाएगी ट्रेन। तो फिलहाल यहाँ पर इस जानकारी के साथ साथ आप मैलानी जंक्शन पर जो कार्य चल रहा है आगे अब ओ मास्ट डालने का। ये आप देख सकते हैं फाउंडेशन में किस प्रकार से यहाँ पर मास्ट को डाला जा रहा है। आज मौसम काफ़ी साफ़ है तो वीडियो बहुत अच्छा आ गया, नहीं तो जब बादल होते हैं मानसून के दिनों में ख़ास तौर से तो थोड़ी सी वीडियो में लाइट की इशू हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओ एच मास्ट आपको बिल्कुल चमचमाते हुए नज़र आ रहे होंगे और क्रेन की सहायता से ये अब सेहरा मऊ की दिशा में डाउन साइड में मैलानी जंक्शन से आगे की तरफ जहाँ पर सिंगल ट्रैक फिर हो जाएगा, वहाँ पर ये मास्ट डाले जा रहे हैं। और ये वीडियो भेजा है फ़हीम खान भाई ने। फ़हीम भाई, वीडियो भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपने अपना कीमती समय निकाला और एक अच्छा सा वीडियो बनाकर हमको भेजा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों में अब मैलानी जंक्शन पर तेज़ी आ गई है और उम्मीद की जा रही है कि अब पैकेज तीन के अंदर भी आगे मैलानी जंक्शन से ओ एच मास्ट डालने का काम शुरू हो जाएगा बहुत जल्द। यहाँ से आगे पूरनपुर की दिशा में भी अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों में तेज़ी आएगी। हालांकि अभी पूर्व में जो हमने वीडियो आपको दिखाया था जंगल के अंदर तार लगाने का काम रह गया है। तो ये था एक छोटा सा अपडेट, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा।